मेरे भारत परिबार के सभी सदसेगर आपके अपनी दोस्पायुशा का आपको नमश्कर। कैसे हैं आप लोग, क्या हाले हैं, क्या नया चल रहा है लाइफ में और जिन्दिगी की कुछ हाल, जिन्दिगी के कुछ बीत रही इन लभों के बारे में बताईए, कुछ अपनी सुनाईए। आज मैं फिर से अपनी दिल के बार, अपनी मन से आप लोगों से करूंगी, आज मैं घर से बाहर जा रही हूँ, क्योंकि बस जाना चाहती हूँ, बाहर जाकर कुछ नया करना है आज मुझे, मुझे मेरे अपनी लिये, आज का दिन और आप लोगों के साथ, आप लोगों का क्या प्रोग्राम है, आप लोग फिर बताईए, अपनी प्रोग्राम, अपनी लाइफ, और क्या आप लोग सूसते हैं, अपने बारे में, खुद की जिंदिगे में कुछ नया, कुछ खुशियां सच देखा जाए, तो हमारी खुशियां हमारे अपने हातों होती हैं और हमें अपने ही हातों से अपने लिए अपने खुद के लिए जीना होता है अपनी जिंदिगी में हमें अपने लिए खुद रंग भरते होते हैं मुश्कोरा के खुश दे के प्रेम भाव से है ना बच्पन में तो ममी पापा भाई बहन मौसी मामी फैमली के सदस्यों के साथ कभी शॉपिंग करना तो कभी बाहर जाना खाना पीना वो मौज वो मस्ती वो जिद जो चाहिए वो फटा फट मिल जाता था ममी पापा अपनी मामी मौसियां बहने पता नहीं उनके पास वो कौन सी शक्ती थी कि जो हम चाहते थे वो हमें पूरी हो कर मिल जाती थी जिद करने पे तो सब कुछ मिल जाता था और बिना जिद किये सब खुश दे देते थे वो लोग जो हम चाहते थे छोटी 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 चीजों में क्या खुशियां थी चोटी चोटी चीज़ें में अपने लोगों के साथ जो जीवन की मस्तियां थी, खुशाली थी, उसका तो कोई कमाल ही नहीं सच लग रहा है ना आप लोगों को, आप लोग भी तो बच्चमें में बहुत मौज मस्ती करते होंगे कभी कोई चिंता ही नहीं थी किसी बात की, क्योंकि मा, पापा जो थे, कभी सूचा ही नहीं जिंदिगी के बारे में, जिंदिगी के उन रावू, उन लभों समों के बारे में, जो जिंदिगी के साथ साथ चलते रहते हैं, बदलते रहते हैं जानते हैं दोस्तों जब हम बड़े होगे तब हमें पता चला माबाप, अपने बच्छों को, पेरेंस, अपने फैमिली को कितने पूरे मन से मेहनत करके, अपनी जरूरतों को कम करके, सब कुछ वो देते हैं जो हमें चाहिए होता है, हमारे लिए बैस्ट क्या है हमारे लिए क्या जरूरत है, चाहे वो हमारी शिक्षा हो, या हमारी मौच मस्ती, पिकनेक, शॉपिंग, हमारी जेत, हमारे खाने पीने, सारी चीजें, बिन मांगे मिल जाना ममी पापा, I love you बच्पन, सक्षी सहिया और फैमली, वो मौच, वो मस्ती, वो शॉपिंग, वो बाहर जाना उफ, कितना मज़ा था, है ना मैं खुद ही खुद को ट्री देने वाली हूँ खुद को इंबाइट किया है, मैंने खुद को यह यहां, रेस्ट्रेंग में आईगी सब्लों कोद्मी पैमली के साथ आचुके है आप लोग हूँ, यहां रेस्ट्रेंग है अभी यहां पर ग्रेव कोट्रेंग है सूप लोग है सूचियों रद्मी बहुत है पुद्धूरा का पाने दीगों, फिर सूप यहां रेगों इना पुद का की बहुत है सबसे बहुत है सूप सूप अभी कुछ ग्रियल, फिर फूब हुए मुझे सॉसेज बहुत पसंद है इंडियन फूट्ची साथ ख्रीन चटनी जब पास्ता बगेरा खाते हैं तो फिर पास्ता सॉस का क्रोज होता है और जब हम इंडियन फूट खाते हैं तो उसके साथ इंडियन फूट्ची लगते हैं आप लूब भी अपनी पसंद अपनी फूट के बारे में खुछ तो बताईए आईए आप लूब भी खाईए फिलाल में खाती हूँ आप लूब शिर्जँसराइए फिलाल में फिलाल शुट्राइए जयान फेता आप लूब भी खाईए तो आप लूब भी खाईए जयी हनारे है इंडिया कर दो कर दो दो कर दो कि अधिया अधियों तूरस आखिए एक जाखिए मारी में कर दो एक कीछ कर दो के दो कुर दो का हुआ है प्रिश्टी खाएंगे, लेजे, पिश्टी खाईगे, फिडने तो जरूर होती होगी, कभी कभी थोड़ा बहुत खाला अच्छा लगते हैं, थोड़ी यह पिस्टी भी, मैं तो स्विट के बहुत सौखेन में, मुझे स्विश्ट बहुत अच्छी लगते हैं, यह अलग बात है, कि हैल्ग के इसाब से स्विट कम खानी चाहिए, कि हम अपनी हैल्ग का खयाल और प्रॉल भी तो नहीं कर सकते हैं, इसलिए कभी कभी, जब हम कीट लेते हैं और सुइक खाते हैं, तो ओंसे न ब्लू मॉन, इस ओके, कभी कभार एक बार सुईक तो खाने ही चाहिए, एक बार, जब हम ख़त को एक अच्छी कीट दे देते हैं, तो मेरा तूँ येकीन मा मेरा तो मानना है लाइफ में कभी कभी तो हमें हर चीज की आजादी है हमें हर चीज की चुपी है एक अत्वार तो हमें अलक खना ही चाहिए मैं तो खुद को खुदी ठीट दे देती हूँ और जो मनाता है खा लिए लाइफ में खुद के लिए जीना खुद की पसंद से खाना मन खुश रहना और फिर हमें अपना जीवन दूसरों के लिए पूरा पूरा देना अपनी हैल का ख्याल अपने मन का ख्याल रखे और फिर अपनी जिंदिगी के बहुत सारे महतु जो लमें हैं दूसरों के लिए लगाईए दूसरों की सेवा में लगाईए दूसरों की जरूरत में लगाईए आज मेरा मन्य कुछ न कुछ न कुछ तो मैं अपनी पसंद का लेकर ही जाओंगी इस मन इस यह भी ग्रीन क्लोग काफी आया है ग्रीन कलर अब जो नएने मुबाइल भी लॉंच हो रहे है वो भी सभी ग्रीन कलर के है यह जिस भी ग्रीन कलर की ग्रीन कलर में कुछ अच्छा मिल जाए तो शायद में भी ले लूग लेकिन कलर भी अच्छा हो और जो पहने में थोड़ा इजी लगे गर्मिया है तो लाइट भी लगना चाहिए फ्रेंड्स यह उपर जा रहे हैं हो जो मुझे ट्राइल करके अच्छे प्रेस लगेगी भू में ले लूग ले बस पसंद आने चाहिए और पर इनके अच्छे लगने चाहिए वन पीस मेरा काफी एंकरस्ट है और यह वन पीस का कलर मुझे बहुत प्यारा लग रहा है सूच रही हूँ इस ड्रेस के बारे में देखिए कितना प्यारा कलर है कितना खुब्सूरत लग रहा है इस ड्रेस की कलर ने मेरा दिल जीत लिया फिर भी मैं और भी देखूंगी और इस ड्रेस को पहन कर देखना चाहती हूँ बताओंगे फिर आप लोगों को अखे मेनी क्या लिया कौन सा लिया कुछ चीजे पैक करनी के लिए भी हैं आपको दिखाओंगे आपके अपनी दोस्पायूशा और आप सब मेरा अपना भारत परिवार हम सब एक परिवार हैं बाइब बाइब